नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि रात को सोते समय स्त्री को कौन सा अपना एक अंग भूलकर भी नहीं खोलना चाहिए, जिसको खोलने से पूरा घर हो जाता है कंगाल और उम्र भर रोना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको इससे भी एक जरूरी जानकारी देना चाहेंगे। दोस्तों, जिसकी नींद तीन से पाँच के बीच खुलती है वो लोग इस वीडियो को अवश्य देखें, क्योंकि ये वीडियो उनके लिए बहुत ही खास होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अक्सर आपके साथ भी कई बार ऐसा हुआ होगा कि रात को सोते समय अचानक से आपकी नींद खुल गई हो। कई बार कुछ लोग इसे अपनी आदत समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि इस दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं होती है जो बेवजह होती हो। दोस्तों, आज हम आपको उन लोगों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिसकी नींद तीन से पाँच बजे के बीच खुल जाती है। आज हम उनके बारे में कुछ खास बातें बताने जा रहे हैं। हमें यकीन है कि आप भी इसके बारे में जानकर हैरान रह जाएंगे। बता दें कि शास्त्रों के अनुसार अगर आपकी नींद सुबह तीन से पाँच के बीच खुलती है तो समझ लीजिए कि इसके पीछे किसी दिव्य शक्ति का खास इशारा छिपा हुआ होता है। तो चलिए अब आपको इस दिलचस्प जानकारी के बारे में जरा विस्तार से बताते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुबह तीन से पाँच बजे के बीच के समय को अमृत बेला कहा जाता है। ऐसे में इस दौरान कई अलौकिक शक्तियों का प्रवाह होता है। गौरतलब है कि यही अलौकिक शक्तियां आपको कुछ खास इशारा देना चाहती हैं और आपको इस इशारे को बस समझना है। वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि सकारात्मक शक्तियां इस समय केवल उन्हीं लोगों को जगाती हैं जिन्हें वे खुश देखना चाहती हैं। यानी अगर आपकी नींद तीन से पाँच बजे के बीच खुलती है तो इसका मतलब ये है कि ये शक्तियां आपको खुशियां देने का इशारा कर रही हैं। इसके अलावा सुबह तीन से पाँच के बीच जागने से व्यक्ति को धन और धान्य दोनों की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही घर में खुशहाली भी आती है। वैसे भी सुबह उठना न केवल मन के लिए अच्छा होता है, बल्कि इससे हमारे शरीर को भी काफी लाभ होता है। जी हाँ, जो लोग सुबह जल्दी उठते हैं वे हमेशा ताज़ा यानी फ्रेश महसूस करते हैं। गौरतलब है कि अगर आपकी नींद भी इसी समय खुलती है तो इसे नज़रअंदाज करने की गलती ना करें, जी हाँ, कुदरत के इशारे को समझने की कोशिश कीजिए और अपनी जिंदगी में खुशियों को आने दीजिए। हालांकि कुछ लोग इन बातों पर यकीन नहीं करते हैं और इन्हें अंधविश्वास का नाम देकर इसे नजरअंदाज करने की कोशिश करते हैं, मगर जो लोग इन बातों पर यकीन नहीं करते हैं उन्हें हम केवल इतना ही कहना चाहते हैं कि शास्त्रों में कोई भी बात बिना वजह नहीं कही जाती है। वैसे भी सुबह का यह समय काफी भाग्यशाली होता है। ऐसे में अगर आपकी नींद सुबह के समय जल्दी खुलती है तो इसका मतलब है कि आपका भाग्य भी जल्द ही चमकने वाला है। अब यूं तो तीन से पाँच बजे के बीच का समय ऐसा समय होता है जब शायद ही किसी व्यक्ति की नींद खुलती होगी, मगर फिर भी जिन लोगों के साथ ऐसा होता है वो वास्तव में काफी किस्मत वाले हैं। बहरहाल हमें यकीन है कि इसे सुनने के बाद जिन लोगों की नींद सुबह के समय नहीं खुलती वो भी जल्द उठने का प्रयास करेंगे। अब दोस्तों आइए जानते हैं कि रात को सोते समय औरत को कौन सा एक अंग भूल कर भी नहीं खोलना चाहिए, जिसके कारण परिवार तबाह बर्बाद हो सकता है। दोस्तों महिलाओं के बाल उनकी सुंदरता में चार चांद लगा देते हैं। पहले महिलाएं अपने बाल बांध कर रखती थीं और अब बालों को खोल कर रखने का चलन बढ़ता जा रहा है। समय कितना भी क्यों ना बदल गया हो, लेकिन आज भी अगर कोई शुभ कार्य किया जाता है तो महिलाएं अपने बालों को बांध कर रखती हैं। हिंदू शास्त्रों में बालों को खुला रखना सही नहीं माना जाता है। खुले बालों को शोक की निशानी माना जाता है। इसीलिए प्राचीन काल में महिलाएं किसी खास अवसर पर ही अपने बाल खोलती थीं। जो महिलाएं खुले बाल रखती हैं उन पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव जल्दी पड़ता है और ऊपरी बाधाएं आसानी से उनके दिमाग में अपना बसेरा बना लेती हैं। रात में जब चंद्रमा की कलाएं घटती हैं उस दौरान मन अत्यधिक भावुक होता है और इस समय प्रेत आत्माएं बहुत ही आसानी से महिलाओं को अपने वश में कर लेती हैं। और दोस्तों महिलाओं को रात को सोते समय अपने बाल कभी भी खोलकर नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से देवी लक्ष्मी क्रोधित होती हैं और ऐसे घरों से देवी लक्ष्मी चली जाती हैं, जिसकी वजह से पूरे परिवार को भयंकर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं और उम्र भर पूरे घर को रोना पड़ सकता है। इसीलिए कभी भी महिलाएं बाल खोल कर ना सोएं, वरना भयंकर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।